दोस्तों, आज हम बनाएँगे बिल्कुल अलग नए तरीके से लौकी की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, चिकन पनीर से भी टेस्टी बनती है और इसे आप कम टाइम में आसानी से बना सकते हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा और रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने 500 ग्राम लौकी ली है। तो सबसे पहले हमें इसे पील कर लेना है और ज़्यादा मोटी वाली लौकी का यूज़ नहीं करना है, अंदर से वो पकी रहती है और उसे गलने में भी टाइम लगता है। तो इसके लिए पतली लौकी लीजिएगा और छिलने के बाद अच्छे से धुल लीजिएगा। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो मैं इसे गोल गोल काट रही हूँ। आप चाहें तो इसे दो भाग करके भी काट सकते हैं, पर ज़्यादा बारीक मत करिएगा। इस तरह से मैंने लौकी को गोल गोल काट ली है और देखिए इसे हमें ना तो ज़्यादा मोटा रखना है ना ज़्यादा पतला। इस तरह से मीडियम काट कर लेंगे तो ये पनीर जैसा लगेगा और जल्दी गल जाएगा। अब इसमें कलर के लिए आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। नमक मिर्च डालने से लौकी में टेस्ट आ जाता है और ये फीके नहीं लगते हैं। तो देखिए इनको हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। अभी हम इनको साइड में रख देते हैं। सब्जी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मिक्सर जार में हम ले रहे हैं दो हरी मिर्च, छः से सात काजू को हमने भिगो कर ले ली है। दो चम्मच हम इसमें मलाई डाल देंगे। ये वही मलाई है जो दूध के ऊपर जम जाती है। टमाटर महँगा है तो आज हम ये सब्जी बिना टमाटर के बना रहे हैं। इनसे सब्जी रिच तो बनेगी ही, शाही पनीर जैसा इसमें टेस्ट आएगा। एक चम्मच हम इसमें खसखस डाल देंगे और इनको एक से दो चम्मच पानी डालकर पीस लेंगे। अब हम सब्जी बना लेते हैं। इसके लिए हमने गैस पर कढ़ाई रखी है। इसमें हम डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच तेल। तेल गरम हो गया है तो हम इसमें ये मैरिनेट की हुई लौकी डाल देंगे और इनको फ्राई कर लेंगे। तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि ये 80 परसेंट तक कुक ना हो जाए। तो गैस का फ्लेम मीडियम और हाई के बीच में कर दीजिएगा और इनको उलटते पलटते हुए फ्राई करिएगा। और देखिए इनको फ्राई करते हुए चार से पाँच मिनट का समय लगा है। इनके ऊपर हल्के स्पॉट आ गए हैं और ये लगभग 80 परसेंट तक कुक हो चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। निकालते समय पलटे को तिरछा कर लीजिएगा जिससे कि एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में चला जाए। और देखिए इस तरह से मैंने लौकी को फ्राई कर ली है। अब कढ़ाई में जो बचा हुआ तेल है ना, इसी में हम ये सब्जी बनाएँगे। तो इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच जीरा और दो पिंच हींग। इनको कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। जीरा क्रैकल हो गया है तो अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज के प्याज को बारीक काट कर ले ली है। इनको हम थोड़ी देर भून लेंगे, ब्राउन नहीं करना है, हल्का भून लेना है।
और दो मिनट बाद देखिए प्याज हल्का भुन गया है तो हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इनको थोड़ी देर भूनेंगे जिससे कि इनका कच्चा फ्लेवर निकल जाए। और एक से दो मिनट भुनने के बाद इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे सब्ज़ी का कलर अच्छा आएगा, आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर से सब्ज़ी में खटास आ जाएगी और टमाटर की कमी पूरी हो जाएगी। तो इनको हमें कुछ सेकंड्स के लिए तेल में भून लेना है। इस तरह से सब्ज़ी का कलर अच्छा आता है। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इनको दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। लौकी में भी हमने नमक डाला था तो नमक ध्यान से डालिएगा। मैंने इसमें एक चम्मच से थोड़ा सा कम नमक डाला है। और देखिए मसालों को मैंने दो मिनट तक भून ली है और बढ़िया सा इसमें कलर आ गया है। तो अब हम इसमें तो अब हम इसमें काजू मलाई वाला पेस्ट डाल देंगे जो हमने पीस कर रखी थी और इनको अच्छे से मिला लेंगे। पनीर की सब्ज़ी तो आप खाते ही रहते हैं दोस्तों। एक बार इस रिच ग्रेवी के साथ साधारण सी Lauki ki sabji बनाकर देखिएगा, शाही पनीर, कढ़ाई पनीर, सारी सब्जियों का टेस्ट भूल जाएँगे। ये इतनी Tasty बनती है। जार में लगे पेस्ट में मैंने थोड़ा पानी डालकर ले ली है, इसे वेस्ट नहीं करेंगे। और मिलाने के बाद अब हम इनको थोड़ी देर ढककर पका लेंगे। दो मिनट मैंने इनको ढककर पका ली है और ये देखिए सारे तेल ऊपर आ गए हैं, मसाले अच्छे से भुन गए हैं और आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ टेक्सचर आया है ग्रेवी का। तो चलिए अब हम इसमें ये भुने हुए लौकी डाल देंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। लौकी फ्राई की हुई है तो सब्जी बनने में टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी ये सब्जी बन जाती है। पानी का हम इसमें कम यूज करेंगे, ज़्यादा पानी डाल देंगे तो लौकी घुल जाएगी और सब्जी देखने में और खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो आधा गिलास से कम मैंने इसमें पानी डाला है। अब हम इनको हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक ढककर पका लेंगे, जिससे लौकी जो हल्की कच्ची रह गई है वो अच्छे से पक जाए। तो हम इसे ढक देते हैं और दो से तीन मिनट तक पका लेते हैं। और दो से तीन मिनट बाद ये देखिए सब्जी का कलर कितना अच्छा आया है, ग्रेवी बहुत ही लाजवाब बनी है। अब आधा चम्मच हम इसमें गरम मसाला पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अब हम इनको अच्छे से मिला लेंगे।
आप देख सकते हैं कितनी शानदार सब्जी बनी है। ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस सब्जी को छोटी-मोटी पार्टी में या मेहमान आने पर भी बना सकते हैं। सभी आपसे एक बार ज़रूर पूछेंगे कि आपने ये सब्जी कैसे बनाई। और ये देखिए लौकी तो चलिए अब हम इनको सर्व कर लेते हैं।
गल गई है।
इस सब्जी को आप रोटी, नान, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। जो लोग लौकी खाना पसंद नहीं करते हैं उन्हें एक बार इस तरीके से लौकी बनाकर खिला देंगे ना, तो वो बार-बार ये सब्जी बनाने की डिमांड करेंगे। तो दोस्तों लौकी की सब्जी तो आपने हजारों बार बनाई होगी, एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखिए। गारंटी से कहती हूँ कि आपको ये सब्जी बहुत पसंद आएगी। और पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।